देखो nios ने अक्टूबर नवंबर 2024 सेशन का जो एडमिशन है वो शुरू कर दिया है आज से। आज से आप लोग दसवीं क्लास में एडमिशन लेना चाहो, बारहवीं क्लास में एडमिशन लेना चाहो, जिसका एग्ज़ाम आप लोग का अक्टूबर नवंबर 2024 सेशन में होगा, उसके लिए आप लोग आज से एडमिशन के लिए अप्लाई कर सकते हो। और इस Video में हम देखेंगे कि आपको एडमिशन कैसे लेना है। यहाँ पे हम ए टू जेड पूरा फॉर्म को फिल करेंगे। यहाँ पर आपको हम दिखाएंगे कि आपको डॉक्यूमेंट क्या-क्या अपलोड करना है, कैसे आपको डॉक्यूमेंट यहाँ पे अपलोड करना होता है, फ़ीस आप लोग का कितना लगेगा और last date क्या है, ये सब चीज़ यहाँ पे हम एक एक करके समझेंगे। तो सबसे पहले यहाँ पे आप देख लो कि यहाँ पर आपको जो ये मिल रहा है, जैसे कि मैं आपको यहाँ पे दिखा दूँ, अभी जो है आप लोग को स्ट्रीम वन अक्टूबर नवंबर 2024 सेशन के नाम से आपको एक लिंक मिलेगा। ये मैं आपको दिखा रहा हूँ, हालांकि मैं इस वेबसाइट का लिंक आपको Video के डिस्क्रिप्शन में डायरेक्ट दे रखा हूँ। तो आपको करना क्या है कि Video के डिस्क्रिप्शन में जो लिंक आपको मिला हुआ है उस पर क्लिक करके सीधा इस वेबसाइट पे आना है। अब देखो यहाँ पर आने के बाद देखोगे तो आपको यहाँ पे देखने को मिलेगा you are registering for stream one block two 2023। देखो काफ़ी सारे ऐसे स्टूडेंट्स हैं जो पूछते हैं कि सर हम फॉर्म तो 2024 के लिए भर रहे हैं, लेकिन यहाँ पे 2023 क्यों आ रहा है। तो देखो एग्ज़ाम आप लोग का 2024 में होगा, लेकिन फॉर्म यानी कि एडमिशन तो आप लोग 2023 में ही ले रहे हो, तो इस वजह से जो है यहाँ पे 2023 आपको लिखा हुआ मिलेगा। ठीक है, आप लोग का एग्ज़ाम कब होगा? अक्टूबर नवंबर 2024 सेशन में होगा, अभी जो आप लोग एडमिशन के लिए अप्लाई करोगे वो। तो आगे हम बढ़ते हैं। तो एडमिशन का जो सबसे पहला स्टेप है, आप लोग को यहाँ पे रजिस्ट्रेशन करना होगा। इसमें आपको ये क्या मांग रहे हैं, तो सबसे पहले आपको अपना स्टेट सेलेक्ट करना है, जिस भी स्टेट से आप लोग अपना एग्ज़ाम देने वाले हो। ठीक है, स्टेट सेलेक्ट कर लोगे और उसके बाद देखोगे तो यहाँ पर आपको आइडेंटिटी टाइप में आपको यहाँ पर आपको ऑप्शन मिलेगा आधार कार्ड का, आधार एनरोलमेंट का, पासपोर्ट का और राशन कार्ड का। ठीक है, तो नॉर्मली हम यहाँ पे आधार कार्ड को सिलेक्ट करेंगे, सारे स्टूडेंट जो है आधार कार्ड को ही सिलेक्ट करेंगे। उसके बाद देखोगे तो यहाँ पर आपको आइडेंटिटी नंबर में आपको जो भी यहाँ पे आपने सिलेक्ट किया है, जैसे कि यहाँ पर आप देखोगे हमने आधार सिलेक्ट किया है तो हम यहाँ पे आधार नंबर डाल देंगे। उसके बाद यहाँ पर आप देखोगे तो कोर्स अप्लाइंग फॉर, कौन से कोर्स यानी कि दसवीं क्लास के लिए आप एडमिशन के लिए अप्लाई कर रहे हो कि बारहवीं क्लास के लिए कर रहे हो, वो आपको यहाँ पे बताना है। अब देखो जैसे कि यहाँ पर हम दसवीं क्लास के लिए अप्लाई कर रहे हैं तो हम 10th यहाँ पे सिलेक्ट कर लेंगे। ठीक है, और देखो अगर यहाँ पर आप दसवीं क्लास सेलेक्ट करो या बारहवीं क्लास सेलेक्ट करो, जो प्रोसेस है बिल्कुल सेम रहेगा। तो ऐसा नहीं है कि आप दसवीं क्लास सेलेक्ट करोगे तो प्रोसेस अलग हो जाएगा, बारहवीं क्लास सेलेक्ट करोगे तो प्रोसेस अलग हो जाएगा, ऐसा बिल्कुल भी नहीं है। दोनों का प्रोसेस बिल्कुल सेम है। जैसे कि यहाँ पर हम दसवीं क्लास सेलेक्ट करके चलते हैं, उसके बाद देखोगे तो यहाँ पर हम आधार नंबर डाल के सबमिट पे क्लिक करेंगे। सबमिट पे क्लिक करने के बाद आपके सामने देखोगे कि एक ऐसा मैसेज आएगा, यहाँ पर आपको लिखा हुआ मिलेगा you are registering for stream one block two 2023, are you sure to you want to continue. आपको क्या करना है, सिंपली आपको यस पर क्लिक कर देना है और आपको इसको परमिशन दे देना है।
उसके बाद देखोगे तो आपके सामने कुछ ऐसा इंटरफेस आएगा। अब देखो यहाँ पे जो है ना आप लोग को यहाँ पे मैं थोड़ा सा चीज़ें समझा देता हूँ ताकि बाद में आपको कोई दिक्कत ना हो। यहाँ पर आप देखोगे कि सबसे पहला स्टेप आप लोग का आ चुका है बेसिक डिटेल का। इसमें आपको देखो जो आपको बेसिक डिटेल में ये मांग रहे हैं, जैसे कि आपका नाम मांग रहे हैं, फादर नेम मांग रहे हैं, मदर नेम मांग रहे हैं, डेट ऑफ बर्थ मांग रहे हैं और आपको जेंडर सेलेक्ट करने के लिए कह रहे हैं ईमेल आईडी और मोबाइल नंबर। अब आप यहाँ पे जो भी डाटा दोगे, जैसे कि आपका नेम हो गया, आपका फादर नेम हो गया, आपका मदर नेम हो गया, आपका डेट ऑफ बर्थ हो गया, उसका सर्टिफिकेट आपके पास होना चाहिए। जैसे कि यहाँ पर एक चीज़ और ध्यान रखना, जो भी यहाँ पे डिटेल दोगे, जैसे कि नेम दोगे अपना, फादर नेम दोगे या मदर नेम दोगे या डीओबी दोगे, जो भी यहाँ पे डिटेल यहाँ पे लिखोगे ये चीज़ यहाँ पर आपका फिक्स हो जाएगा। इसमें आप लोग कुछ भी एडिट नहीं कर पाओगे। तो आपको करना क्या है कि आपको अपना मार्कशीट देखना है। जैसे कि आपको एलिजिबिलिटी मैं बता देता हूँ, जैसे जैसे कि दसवीं क्लास में एडमिशन लेने के लिए आपका आठवीं पास होना ज़रूरी है और अगर आप आठवीं पास नहीं हो तो उस केस में सेल्फ सर्टिफिकेट सर्टिफिकेट से भी आपका एडमिशन हो जाएगा, लेकिन उस केस में आपको सेल्फ सर्टिफिकेट बनवाना पड़ेगा, ठीक है। और बारहवीं क्लास में एडमिशन के लिए दसवीं क्लास पास होना ज़रूरी है। तो एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया मैंने आपको यहाँ पे बता दिया है। अब देखो यहाँ पर आपको डिटेल फिल करने के लिए आपको देखना है अपना आधार कार्ड और अपना देखना है मार्कशीट, ठीक है। जैसे कि हम दसवीं क्लास के एडमिशन के लिए अप्लाई कर रहे हैं, हमारे पास आठवीं क्लास का मार्कशीट है, तो हम अपना नाम डालने के लिए क्या करेंगे, अपना आधार देखेंगे, जो भी आधार कार्ड पे हमारा नाम है वो यहाँ पे हम डालेंगे। उसके बाद यहाँ पर दूसरे नंबर पर हमसे मांग रहा है फादर नेम, तो मार्कशीट पे जो भी फादर नेम मेंशन है, ठीक है, सरनेम के साथ है या बिना सरनेम का है, वो हम यहाँ पे डालेंगे। उसके बाद देखोगे तो फादर नेम ये मांग के मांग रहा है। उसके बाद यहाँ पर मदर नेम ये मांग रहे हैं, तो मदर नेम के लिए हमें यहाँ पे मार्कशीट देखना होगा और मार्कशीट में जो भी मदर नेम है वो हम यहाँ पे मेंशन करेंगे। डेट ऑफ बर्थ के लिए यहाँ पे समझते चलना, देखो डेट ऑफ बर्थ के प्रूफ में अगर आप आधार देने वाले हो तो आधार कार्ड पे जो भी आप लोग का डेट ऑफ बर्थ है उसी को यहाँ पे मेंशन करना। अगर आप डेट ऑफ बर्थ प्रूफ में मार्कशीट को देने वाले हो तो उस केस में आप लोग अपनी मार्कशीट को देखना कि आपके मार्कशीट पे डेट ऑफ बर्थ आपका क्या दिया गया है, ठीक है। तो ये डिटेलें जो फिल करोगे ना ये फिक्स हो जाएगा, ध्यान रखना, इसमें आप एडिट नहीं कर पाओगे। और इसको एडिट करने का एक ही तरीका है कि आपको पूरा पेमेंट करने के बाद फिर से आपको ई सर्विस से एडिट करने के लिए फ़ीस देना होगा। तो जो भी यहाँ पे आप डिटेल डालोगे वो कोशिश करना कि एक्यूरेट डालो, ठीक है। यहाँ पे तो आप बिल्कुल आराम से अपने डिटेल को फिल करना। ये इसके बाद देखोगे तो जेंडर आपको सिलेक्ट करना होगा, ठीक है, जेंडर आपको सिलेक्ट करना होगा। उसके बाद यहाँ पर आप देखोगे तो आधार नंबर आपको दोबारा से देना है। उसके बाद देखोगे तो आपको क्या करना होगा, तो उसके बाद आपको ईमेल आईडी और मोबाइल नंबर देना है, ठीक है। जो भी आपके पास अभी ईमेल आईडी है, मोबाइल नंबर है, वो आपको यहाँ पे डालना है, ठीक है। डालने के बाद आपको क्या करना है, तो सिंपली आपको जनरेट ओटीपी पे क्लिक करना है और उसके बाद मैं आपको आगे बताता हूँ कि क्या करना है। ओटीपी जनरेट पे क्लिक करने के बाद देखोगे कि आपके सामने कुछ ऐसा इंटरफेस आएगा। अब देखो जो भी आपने यहाँ पे मोबाइल नंबर और ईमेल आईडी दिया है उस पर ओटीपी गया है और दोनों ओटीपी यहाँ पर आपको देखकर यहाँ पे पेस्ट करना है, यानी कि लिखना है। और इसके लिए आपको देखो 10 मिनट का टाइम मिला हुआ है।
तो यहाँ पर दोनों ओटीपी को डालोगे, ठीक है, ईमेल आईडी का और मोबाइल नंबर का, और आपको सबमिट पे क्लिक करना है। याद रखना यहाँ पर आप वेरीफाई कर दोगे तो जो भी आपने डिटेल अभी फिल किया है, जैसे कि father name, mother name, DOB, ये सब फिक्स हो जाएगा, इसमें आप एडिट नहीं कर पाओगे, ठीक है। तो हम सबमिट पे क्लिक करेंगे ओटीपी डाल के। तो हमने देखो ओटीपी डाल दिया है, वेरीफाई भी कर दिया है, और देखोगे कि यहाँ पर हमारा जो नेम है, फादर नेम है, मदर नेम है, डेट ऑफ बर्थ है और ईमेल आईडी और आपका जो मोबाइल नंबर है, ये सब हमारा फिक्स हो चुका है। इसमें हम कोई भी एडिट नहीं कर सकते हैं। सिर्फ हमें कोर्स में एडिट करने का ऑप्शन मिला है कि अगर हम यहाँ पे चाहें तो बारहवीं क्लास सेलेक्ट कर सकते हैं, यानी कि senior secondary सेलेक्ट कर सकते हैं, ठीक है। हालांकि हमें दसवीं क्लास में लेना है। अब देखो ये जो डिटेल आपको मैंने फिल करके दिखाया है ये आप लोग का सबसे मेन वाला है और इसी में काफ़ी सारे स्टूडेंट्स गलती करते हैं। मैंने इसलिए आपको आराम से समझाया हूँ और आपको आराम से ही फॉर्म को फिल करना है। इसे हम बंद करेंगे और इसी के अंदर अब आपको ऑप्शन मिलेगा एड्रेस का। तो यहाँ पर आपको एड्रेस कैसे डालना है ये समझ लो। देखो एड्रेस आपको वही डालना है जहाँ से आपको एग्ज़ाम देना है। जैसे कि हमने स्टेट कौन सा सेलेक्ट किया था, दिल्ली सेलेक्ट किया था, हमें दिल्ली से एग्ज़ाम देना है तो दिल्ली का हमें एड्रेस प्रूफ यहाँ पे चाहिए होगा। अगर आपका देखो आधार कार्ड पे जैसे कि कहीं और का एड्रेस है, उस एड्रेस पर आप नहीं रहते हो, जिस एड्रेस पर आप रहते हो उसका आपका आधार से कोई लेना देना नहीं है, एड्रेस ऊपर गलत है, तो उस केस में आपको क्या करना है कि देखो आधार, आधार के अलावा भी आप काफ़ी सारे डॉक्यूमेंट को दे सकते हो, जैसे कि आप लोग का पासबुक हो गया बैंक का, दूसरा आप लोग का रेंट एग्रीमेंट हो गया, ठीक है, तीसरा आप लोग का राशन कार्ड हो गया, अगर आपके पास है तो ये डाल सकते हो, ठीक है। तो एड्रेस में आपको क्या करना है कि जहाँ से भी आप एग्ज़ाम देने वाले हो वो एड्रेस आप लोग को यहाँ पे फिल करना है। याद रखना इसका आपके पास प्रूफ होना चाहिए, क्योंकि एड्रेस प्रूफ में ये डॉक्यूमेंट अपलोड करते समय आपको प्रूफ मांगेगा और डॉक्यूमेंट अपलोड करने को भी कहेगा, ठीक है। तो मेरा कहने का मतलब ये है कि अगर आपका आधार पे एड्रेस सही नहीं है, जहाँ से आप एग्ज़ाम देना चाहते हो वो एड्रेस आपके आधार पे नहीं है, तो उस केस में या तो आप बैंक का पासबुक जो होता है आपका वो यहाँ पे उसका एड्रेस यहाँ पे मेंशन कर देना और उसे आप अपलोड कर देना फ़ोटो खींच के, या फिर अगर आपके पास कुछ नहीं है तो आप सौ रुपये के ये रेंट एग्रीमेंट बनवा लेना और रेंट एग्रीमेंट से आप लोग का हो जाएगा। तो यहाँ पर हम एड्रेस फिल करेंगे, ठीक है, और हमारे पास पासबुक है तो उसी का हम एड्रेस यहाँ पे फिल करने वाले हैं। बाकी आप यहाँ पे देख लेना। तो सबसे पहले यहाँ पर आप देख लो, देखो एड्रेस फिल करते समय भी काफ़ी सारे स्टूडेंट जो है गलतियाँ करते हैं। कौन सी गलतियाँ करते हैं तो देखो जैसे कि यहाँ पर आप देखोगे house number, plot number, floor number, door number ये दिया गया है। देखो अगर आपका हाउस नंबर नहीं है, ठीक है, ना आपका डोर नंबर है, ना ही फ्लोर नंबर है या फ्लैट नंबर है, तो उस केस में क्या करना है कि इसमें आपको अपना फादर का नेम डाल देना है। जैसे कि आधार कार्ड आप देखोगे ना तो आधार कार्ड में क्या होता है कि सबसे पहले आपका नाम, पापा का नाम होता है, उसके बाद आप लोग का पूरा एड्रेस दिया जाता है। तो अगर आपका प्लॉट नंबर नहीं है, ठीक है, जैसे कि जी वन होता है, जी ट्वेंटी टू होता है, इस तरीके से जो आपको प्लॉट नंबर मिला होता है वो अगर नहीं है तो उस केस में आपको अपने पापा का नाम यहाँ पे डाल देना है, ठीक है। और उसके बाद यहाँ पर आप देखोगे तो स्ट्रीट लोकेलिटी एरिया नेम, ठीक है, इसे चाहो तो आप स्किप भी कर सकते हो अगर आपको समझ में नहीं आ रहा है तो।
मेन जो है आप लोग का यहाँ पे विलेज, वार्ड नंबर और लैंडमार्क, इसमें आपको बताना है पूरा एड्रेस, ठीक है। यानी कि आपको इसमें लोकेलिटी भी बता सकते हो, लैंडमार्क क्या है वो भी बता सकते हो, गांव में रहते हो तो वार्ड नंबर आपको पता होगा वो बता सकते हो, विलेज में रहते हो तो विलेज यानी कि गांव का नाम बता सकते हो। यानी कि पूरा एड्रेस जो है आपको यहाँ पे फिल करना है जो भी आपको यहाँ पे डॉक्यूमेंट में दिया गया है, ठीक है। आप दूसरे वाला जो आपको कॉलम है ना, यानी कि स्ट्रीट, लोकेलिटी, एरिया नेम, इसे चाहो तो स्किप भी कर सकते हो, इसमें ज़रूरी नहीं है। मेन जो है आप लोग का विलेज, वार्ड, लैंडमार्क वाला है, ठीक है। अगर लैंडमार्क है कोई जो एड्रेस में आपका मेंशन है, ठीक है, जैसे कि हम पासबुक देने वाले हैं, जो पासबुक में हमें एड्रेस मेंशन है सिर्फ स्टेट को और डिस्ट्रिक्ट को छोड़ के, वो हम यहाँ पे पूरा फिल कर देंगे। उसके बाद देखोगे तो आपको डिस्ट्रिक्ट सेलेक्ट करना होगा, डिस्ट्रिक्ट जो भी आपका लगता है वो सिलेक्ट कर लोगे। यहाँ पर अपना पिन कोड डालोगे, जो भी डिस्ट्रिक्ट का आपका पिन कोड है। और यहाँ पे सारी चीज़ें डालने के बाद देखोगे तो आपको यहाँ पर एक ऑप्शन मिलेगा, अगर आपका कोरेस्पॉन्डेंस एड्रेस बिल्कुल सेम है तो इसमें आपको सेम एज परमानेंट एड्रेस पर आपको क्लिक कर देना है। इस कॉलम पर जब आप क्लिक करोगे तो एड्रेस जो है यहाँ पे कॉपी हो जाएगा। एक चीज़ और यहाँ पर आपको बताता चलूँ, देखो कोरेस्पॉन्डेंस एड्रेस पर आप लोग की मार्कशीट आती है, आप लोग की बुक्स आती है, तो जो भी आप लोग का कोरेस्पॉन्डेंस एड्रेस होगा उसे देख लेना आप लोग। मेनली जो है इसी पर आप लोग की सर्टिफिकेट आते हैं और बुक्स जो आपको एडमिशन के बाद मिलनी है वो भी आपको अगर बाई पोस्ट मिलती है तो आपके कोरेस्पॉन्डेंस एड्रेस पर ही आएगी, ठीक है। तो ये सारी चीज़ें डाल दोगे। यहाँ पर देखो टेलीफोन नंबर का एक ऑप्शन मिलेगा, इसमें आपको स्किप कर देना है, इसको आपको ज़्यादा दिमाग नहीं लगाना है, ठीक है, ये स्किप खाली छोड़ देना। उसके बाद देखोगे तो नियरेस्ट पोस्ट ऑफिस चूज करने का ऑप्शन मिलता है, इसे भी आप स्किप कर देना, इसमें आपको कुछ नहीं भरना है, ठीक है। तो ये हम सारा डिटेल फिल कर देते हैं और एड्रेस डिटेल फिल करने के बाद आपको दिखा देते हैं कि किस तरीके से आपका दिखेगा। तो ये देखो आप लोग का कुछ इस तरीके से दिखेगा, जैसा कि हमारा कोरेस्पॉन्डेंस एड्रेस भी जो है सेम है परमानेंट एड्रेस से, तो हम सेम एज पे यहाँ पे क्लिक करके इसे कॉपी यहाँ पे कर लिए। उसका बाद देखोगे तो इसे हम बंद करेंगे और नेक्स्ट जो हमारा है अदर इन्फॉर्मेशन का आपको यहाँ पे देना होगा। तो अदर इन्फॉर्मेशन वाले कॉलम पे हमने क्लिक कर दिया है। यहाँ पर जो है आपको कुछ चीज़ें समझानी पड़ेगी इसको कि आप मतलब क्या हो, मीडियम क्या लेना चाहते हो, और यहाँ पर और भी कुछ चीज़ें हैं जिसको आपको समझते चलना है। देखो यहाँ पे अदर इन्फॉर्मेशन में क्या पूछ रहे हैं, अदर इन्फॉर्मेशन में सबसे पहले पूछ रहे हैं आपका सोशल कैटेगरी यानी कि कास्ट, आप किस कास्ट, कास्ट से बिलोंग करते हो, जैसे कि जनरल से हो, एससी से हो, एसटी से हो, ओबीसी से हो, तो वो आपको यहाँ से सिलेक्ट करना है। अगर आपको देखो आप एससी से बिलोंग करते हो, अगर आपके पास यहाँ पे सर्टिफिकेट नहीं है तो उस केस में जनरल ही सिलेक्ट करना, क्योंकि बिना सर्टिफिकेट आप लोग का यहाँ पे एससी सिलेक्ट करने से कुछ नहीं होने वाला है, आपका एडमिशन कंफर्म होगा ही नहीं, ठीक है। फीस तो भले ही कम हो जाएगा लेकिन एडमिशन कंफर्म होगा ही नहीं अगर आपके पास सर्टिफिकेट नहीं है। तो सर्टिफिकेट है तो, तो आप एससी यहाँ पे एसटी ओबीसी सेलेक्ट कर सकते हो। सर्टिफिकेट नहीं है अगर आप फिर भी एससी एसटी ओबीसी से बिलोंग करते हो और सर्टिफिकेट नहीं है तो भी आपको जनरली सेलेक्ट करना है। उसके बाद देखोगे तो यहाँ पर ना आपको देखो सारी चीज़ें समझा देता हूँ ऐसे थोड़ा सा, ये मैं थोड़ा सा कल यहाँ पर आप देखोगे तो टाइप ऑफ डिसेबिलिटी में आपको कोई डिसेबिलिटी है, जैसे कि आपके शारीरिक संबंधित कोई भी रोग वगैरह है, जैसे कि आपको यहाँ पर काफ़ी सारे ऑप्शन मिल जाएंगे। यहाँ पर आपका ये देखोगे विजुअल ब्लाइंडनेस है अगर आपका, हियरिंग प्रॉब्लम है या फिर आपको मेंटली आपको कुछ डिस्टर्ब हो, तो उस केस में यहाँ पर आप सिलेक्ट कर लेते हो। कोई भी है तो उसका सर्टिफिकेट आपको अपलोड करना होगा, नहीं है तो उस केस में आपको नॉट एप्लीकेबल ही रखना है, ठीक है, नॉर्मली नॉट एप्लीकेबल ही रखना है। उसके बाद देखोगे ना तो मीडियम ऑफ स्टडी, किस मीडियम में आप पढ़ाई करना चाहते हो वो मीडियम आपको यहाँ पे बताना होगा। और आपको देखो इसमें काफ़ी सारे आपको मिल जाएंगे, जैसे कि आसामी मिल रहा है, इंग्लिश मिल रहा है, गुजराती मिल रहा है, हिंदी मिल रहा है, कन्नड़ा मिल रहा है, मलयालम मिल रहा है, मराठी मिल रहा है, उड़िया मिल रहा है, पंजाबी, संस्कृत, तमिल, ये काफ़ी सारे आपको ऑप्शन मिल रहे हैं, ठीक है। जैसे कि यहाँ पर आप देखोगे जो भी आपको यहाँ पे लगता है, उर्दू भी है, तेलुगु भी है। जैसे कि नॉर्मली यहाँ पर हम क्या करते हैं कि इंग्लिश मीडियम सेलेक्ट कर लेते हैं। देखो काफ़ी सारे ऐसे स्टूडेंट्स हैं जो comment करते हैं, पूछते हैं कि सर अगर हम इंग्लिश मीडियम ले लेते हैं तो क्या हम हिंदी मीडियम में exam दे सकते हैं कि नहीं दे सकते हैं। तो देखो exam तो आप हिंदी मीडियम में देना चाहो तो दे सकते हो, इंग्लिश मीडियम में देना चाहो तो भी दे सकते हो, क्योंकि पेपर आपको दो लैंग्वेज में मिलेगा, हिंदी और इंग्लिश में। आपकी मर्जी है आप किस लैंग्वेज में कंफर्टेबल हो, लेकिन पेपर आपको पूरा किसी एक ही लैंग्वेज में देना होगा। लेकिन हिंदी इंग्लिश के अलावा जितने भी आप लोग के लैंग्वेज यहाँ पे ऑफर करे जा रहे हैं, जैसे कि गुजराती, मराठी, मलयालम, उर्दू, उड़िया, ये सब में से किसी एक पे आप सेलेक्ट करते हो तो उस केस में आपको उसी मीडियम में पढ़ाई करनी होगी, उसी मीडियम में आप लोग को पेपर भी देना होगा, ठीक है। हिंदी इंग्लिश वालों में तो चल जाता है, लेकिन और लैंग्वेज में नहीं चलता है। तो यहाँ पर हम जैसे कि इंग्लिश सेलेक्ट कर लेंगे, ठीक है, जैसे कि यहाँ पर हम इंग्लिश सेलेक्ट कर लेते हैं। उसके बाद देखोगे तो एक पॉपअप आया है और ये बता रहा है हमें study centre will be listed based on the medium of study. देखो इसका मतलब क्या होता है समझते चलो। देखो कई बार क्या होता है ना कि आपके डिस्ट्रिक्ट में जो है ना हिंदी मीडियम की आप लोग की पढ़ाई नहीं होती है, यानी कि स्टडी सेंटर जो होते हैं ना शॉर्टेज होते हैं, कम स्टडी सेंटर होते हैं इस हिंदी मीडियम की, तो इसलिए आपको हमेशा इंग्लिश मीडियम ही सिलेक्ट करना चाहिए ताकि आपको अच्छे से स्टडी सेंटर में आपका नाम है, आपको सीट मिले, ठीक है। तो वो हम ओके पे क्लिक कर दिए हैं, यही हमें बता रहा था। उसके बाद देखोगे तो आपको यहाँ पर ये बताना होगा गार्जियन इंस्टीट्यूशन नेम, स्किप कर देना है, कोई ज़रूरत नहीं है। उसके बाद यहाँ पर हम थोड़ा सा इधर आ जाते हैं। एक्स सर्विसमैन में आपको यस नो सेलेक्ट करना है, अगर आप एक्स सर्विसमैन हो तो यस और नहीं हो तो नो, ठीक है। ऑर्फन में आपको नॉट एप्लीकेबल ही रखना है। योर प्रीवियस क्वालिफिकेशन, देखो इसे आप अच्छे से समझ लेना। अगर आप देखो पढ़ाई करे हो पहली क्लास की, दूसरी क्लास की, तीसरी क्लास की, चौथी क्लास की, पाँचवीं क्लास की, या आठवीं क्लास की, सातवीं क्लास की, ग्यारहवीं, बारहवीं, जो भी आपकी क्वालिफिकेशन है वो आपको यहाँ पे सिलेक्ट करना है। जैसे कि मैंने आपको बताया था दसवीं क्लास में एडमिशन लेने के लिए आपका आठवीं पास होना ज़रूरी है। दूसरा, अगर आप नहीं हो तो सेल्फ सर्टिफिकेट से हो सकता है। जैसे कि अगर आप देख-, देखो दसवीं क्लास में एडमिशन ले रहे हो सेल्फ सर्टिफिकेट से, तो उस केस में आप क्या सेलेक्ट करोगे, नो स्कूलिंग आपको सेलेक्ट करना है, ठीक है। जैसे कि हमारा देखो आठवीं क्लास का मार्कशीट है हमारे पास, तो यहाँ पर हम एट्थ सेलेक्ट कर लिए, ठीक है। यहाँ पर आप देखोगे तो एक पॉपअप आया है, previous qualification last study class certificate will be required to be upload, ठीक है। यानी कि जो भी हमने क्लास यहाँ पे सिलेक्ट किया है वो सर्टिफिकेट हमें अपलोड करना होगा। प्रीवियस क्वालिफिकेशन यहाँ पे स्टेटस पूछ रहा है कि पास हो कि फेल हो, क्या हो, तो आपको यहाँ पे जो भी है पास फेल यहाँ पे आपको सिलेक्ट कर लेना है, ठीक है। Status fail pass of the status is to be mentioned, ठीक है।
यानी कि आपके मार्कशीट पर वो मेंशन होना चाहिए। अब यहाँ पर आप देखोगे तो आपको यहाँ पे क्या करना है कि ये आप सिलेक्ट कर लिए हो। एक ऑप्शन आपको मिलता है पार्ट एडमिशन और डुअल एनरोलमेंट का, इसे समझते चलो। देखो पार्ट एडमिशन क्या होता है, पार्ट एडमिशन का मतलब होता है कि आपने ऑलरेडी पढ़ाई कर लिए हो दसवीं क्लास की, दोबारा से पढ़ाई करनी चाहते हो, तो उस केस में आपको पार्ट एडमिशन में यस सेलेक्ट करना है। अगर आप देखो सी बी एस ई से पहले पढ़ाई कर चुके हो दसवीं क्लास की या बारहवीं क्लास की, या इसी तरीके से स्टेट बोर्ड की पढ़ाई कर चुके हो दसवीं क्लास की या बारहवीं क्लास की, दोबारा से आप पढ़ाई यहाँ पे करना चाह रहे हो nios में, तो उस केस में आपका क्या केस लगेगा, पार्ट एडमिशन में आपको यस सेलेक्ट करना होगा, ठीक है। तो यहाँ पर आप समझ गए होंगे, जैसे कि हमारा तो पहले हुआ ही नहीं है दसवीं क्लास, तो हम यहाँ पर नो सेलेक्ट कर देते हैं। उसके बाद डिक्लेरेशन पे क्लिक करोगे और ये चेक बॉक्स आपको मिलेगा, इस पर क्लिक कर देना है। चेक बॉक्स पे क्लिक करने के बाद देखोगे तो नेक्स्ट पर आपको क्लिक करना है, ठीक है। अब यहाँ पर आपका फिल फॉर्म फिल हो चुका है। दूसरा स्टेप आप लोग का यहाँ पे आ चुका है ऑप्शनल डिटेल का। इसमें आपको ऑप्शनल डिटेल देनी है, जैसे कि ये पूछ क्या रहा है आपसे, डिसएडवांटेजेस ग्रुप में आपको बताना है कि आप अगर डिसएडवांटेजेस ग्रुप से बिलोंग करते हो तो उस केस में यहाँ पर आपको यस नो सेलेक्ट करना है, नहीं है तो यहाँ पर आप देखोगे कि नॉट एप्लीकेबल सेलेक्ट करना है। जैसे कि डिसएडवांटेजेस ग्रुप में आपको काफ़ी सारे ऑप्शन मिलेगा, वर्किंग चिल्ड्रन हो, रूरल वुमेन हो, स्लम डॉलर हो या स्ट्रीट, यहाँ पे देखोगे चिल्ड्रन हो, यूएन वुमेन हो या ऑर्मेंस प्रोजेक्ट, जो भी है। देखो ये सब जो है ना आपको आपकी मर्ज़ी की नहीं है, अगर आपको समझ में आता है तो यस नो सेलेक्ट कर सकते हो, नहीं समझ में आता है तो आपको नोट एप्लीकेबल रखना है, ठीक है। नोट एप्लीकेबल रखने के बाद देखोगे तो आपको यहाँ पर क्या करना है कि उसका देखोगे तो आपको नॉट एप्लीकेबल सेलेक्ट कर लेना है इसमें। उसका देखोगे तो आपको मदर टोंगी में आपको अपना लैंग्वेज सेलेक्ट करना है कि आप कैसे भाषा बोलते हो, जैसे कि हिंदी बोलते हो, इंग्लिश बोलते हो, तेलुगु बोलते हो, उर्दू बोलते हो, कैसे भाषा अपना रीजनल लैंग्वेज जो है आपका वो बताना है आपको। तो रीजनल लैंग्वेज यहाँ से आपको सिलेक्ट करने का ऑप्शन मिल जाएगा, यहाँ पर हमने सेलेक्ट कर लिया है। और उसके बाद देखोगे तो यहाँ पर आपको नेशनैलिटी में आपको इंडियन सेलेक्ट करना है। उसके बाद देखोगे तो आपको रिलीजन आपको बताना है कि आप हिंदू हो, मुस्लिम हो, सिख हो, ईसाई हो, बुद्धिस्ट हो, क्रिश्चियन हो, एनी अदर या जियो हो, ठीक है। तो जो भी हो आप यहाँ से आप सेलेक्ट कर लोगे। उसके बाद देखोगे तो मदर यहाँ पे क्वालिफिकेशन बताना है आपको कि आपकी मम्मी जो है कितने यहाँ पे क्लास तक पढ़ी हुई है, अगर नहीं है तो नो, ठीक है। उसके बाद योर ग्राफिकल एरिया में आपको यहाँ पे देखो, अगर आपको पता है डिटेल कि आपका जो एरिया है किस लोकेट किस लोकेशन में आता है, जैसे कि रिमोट लोकेलिटी में आता है, बॉर्डर एरिया है, ट्राइबल एरिया है या आइसलैंड है, ठीक है। तो हमें अगर पता है तो ठीक है, नहीं तो एनी अदर आपको सिलेक्ट कर लेना है। जैसे कि हमें पता है रिमोट लोकेलिटी है तो इसे हमने सेलेक्ट कर लिया है। उसका देखोगे तो एक्स्ट्रा में आपको ऑप्शन मिलेगा परफॉर्मिंग आर्ट्स का, स्पोर्ट्स का और फाइन आर्ट का। इसमें से अगर आपका कोई है तो देख लेना, नहीं तो एनी अदर यहाँ पे कल्चरल एक्टिविटी पर आपको क्लिक रहने देना है, ठीक है। इकोनॉमी की बैकवर्ड क्लास यहाँ पर अगर आपको हो, जैसे कि तो होता है ना कि पिछड़ा वर्ग जो होता है, ठीक है, जैसे कि ओबीसी वाले जो हो जाते हैं ना, वो मतलब इस कैटेगरी में आते हैं। तो अगर आपके पास उसका सर्टिफिकेट है तो इकोनॉमिकली बैकवर्ड क्लास का आपको सिलेक्ट कर लेना है, अदरवाइज नॉट एप्लीकेबल आपको सिलेक्ट करना है। इधर आओगे तो यहाँ पर आपको बताना है फादर क्वालिफिकेशन, पापा कितने पढ़े लिखे हैं वो आपको बताना है। उसका देखोगे तो पैलेस ऑफ रेजिडेंस, किस तरीके के यहाँ पे आप कहाँ पे रहते हो, शहर में रहते हो कि आप गांव में रहते हो या गांव आधा शहर में रहते हो, वो आपको बताना है, ठीक है। तो यहाँ पर हमने सेलेक्ट कर लिया है। उसके बाद एम्प्लॉयमेंट में आपको बताना है, ठीक है, सेल्फ एम्प्लॉयड हो या काम नहीं कर रहे हो या प्रोफेशनल कोई वर्क है वो आपको बताना है, जैसे कि हम एम अनएम्प्लॉयमेंट है। और एनुअल फैमिली इनकम में आपको क्या करना है, देखो सबसे कम सेलेक्ट नहीं करना है। सबसे कम सेलेक्ट करोगे तो उस केस में ये आपसे कहेगा कि आप इनकम सर्टिफिकेट भी दो, ठीक है। जैसे कि पाँच पचास हज़ार यहाँ पे मैं एनुअल इनकम बताता हूँ अपनी फैमिली की, तो उस केस में ये बोलेगा कि इनकम सर्टिफिकेट भी दो, और बिना इनकम सर्टिफिकेट को अपलोड किए हुए आपको आगे नहीं बढ़ने देगा, ठीक है। तो आपको क्या करना है कि आपको ये एक लाख वाला सेलेक्ट कर लेना है, ठीक है। इधर आओगे तो ये सारा हो चुका है। नेक्स्ट पर हम क्लिक करेंगे और नेक्स्ट पे क्लिक करने के बाद देखोगे कि आपके सामने कुछ ऐसा इंटरफेस आएगा। इसके बाद देखोगे तो आपके सामने थर्ड स्टेप आएगा सब्जेक्ट सिलेक्शन का। अब यहाँ पे देखो सब्जेक्ट सिलेक्शन से पहले एक ऑप्शन आपको दिया गया है टीओसी का, तो इसे भी आप समझ लो। देखो टीओसी क्या होता है, टीओसी उन स्टूडेंट्स के लिए होता है जो ऑलरेडी दसवीं क्लास की पढ़ाई पहले कर चुके हैं, ठीक है, फेल हो गए थे एक सब्जेक्ट में, दो सब्जेक्ट में। जैसे कि मेरे पास पांच सब्जेक्ट था दसवीं क्लास में, अभी मैं हाल ही में दसवीं क्लास फेल होकर आया हूँ, जिसमें से तीन में पास हूँ और दो में फेल हूँ। तो टीओसी का मतलब क्या होता है nios में कि जिस सब्जेक्ट में आप पास हो उस सब्जेक्ट का आप टीओसी ले लो, जो सब्जेक्ट आप पास हो उस सब्जेक्ट का मार्क्स जो है आपके nios में एज it यहाँ पे ट्रांसफ़र हो जाएगा, उसका आपको एग्ज़ाम नहीं देना होगा। टीओसी ये होता है, ठीक है। तो उस केस में अगर आप हो तो यहाँ पर आपको यह सिलेक्ट करना है। जैसे कि अभी हमारा ऐसा कोई केस नहीं है कि हम टीओसी से बिलोंग करते हैं, हम फर्स्ट टाइम जो है दसवीं क्लास कर रहे हैं, तो यहाँ पे हम टीओसी हमें ऑप्शन मिलेगा ही नहीं, क्योंकि हम फर्स्ट टाइम कर रहे हैं, पहले हम कभी पढ़ाई किए ही नहीं है दसवीं क्लास की, तो यहाँ पर हमें नो ही सिलेक्ट रखने देना है, ठीक है। उसके बाद देखोगे तो यहाँ पे आपको सब्जेक्ट सेलेक्ट करने का आपको ऑप्शन मिलेगा, जिसमें आप देखोगे course group A A A, यहाँ पर मैक्सिमम टू सब्जेक्ट सेलेक्ट करने का ऑप्शन मिलेगा। Course group A B maximum एक सब्जेक्ट सेलेक्ट करने का ऑप्शन मिलेगा। कोर्स ग्रुप बी मैक्सिमम पाँच सब्जेक्ट सेलेक्ट करने का ऑप्शन मिलेगा। और एक आप लोग का वोकेशनल सब्जेक्ट है जो कि यहाँ पर मिनिमम एक सब्जेक्ट यहाँ पे यहाँ पे मैक्सिमम यानी कि एक सब्जेक्ट सेलेक्ट करने का ऑप्शन आपको मिलेगा। अब देखो आपको सब्जेक्ट कैसे सेलेक्ट करना है, तो मिनिमम आपको यहाँ पे पाँच सब्जेक्ट सेलेक्ट करना ही है, ठीक है, क्योंकि फ़ीस जो आपकी बनेगी पाँच सब्जेक्ट की बनेगी। हाँ देखो चार भी कर सकते हो, तीन भी कर सकते हो, लेकिन ओरिजिनल मार्कशीट के टाइम ना आपको ये चीज़ ध्यान रखनी चाहिए कि ओरिजिनल मार्कशीट आपको nios तभी देगी जब आपके पास पाँच सब्जेक्ट होंगे, ठीक है। पाँच सब्जेक्ट में एक लैंग्वेज सब्जेक्ट होगा, जैसे कि हिंदी, इंग्लिश, संस्कृत, उर्दू, जो भी लैंग्वेज सब्जेक्ट लेना चाहो वो। तो अगर आपको देखो nios से ओरिजिनल मार्कशीट लेनी है फ्री ऑफ कॉस्ट और ओरिजिनल सर्टिफिकेट लेनी है फ्री ऑफ कॉस्ट, तो उस केस में आपको पांच सब्जेक्ट कम से कम यहाँ पे सिलेक्ट करना ही है, ठीक है। जैसे कि पहला सब्जेक्ट यहाँ पे हम सिलेक्ट कर लेते हैं, जैसे कि मैंने एक लैंग्वेज सब्जेक्ट ले लिया इंग्लिश, ठीक है। यहाँ पर देखोगे तो एक इसमें से मैं ले लेता हूँ अगर मेरे को पसंद है तो।
यहाँ पर जैसे कि मेरे मतलब का कोई सब्जेक्ट नहीं है, इसे मैं छोड़ देता हूँ, ठीक है। यहाँ पर आप देखोगे तो यहाँ पे कोर्स ग्रुप बी में यहाँ पर आपको जो भी सब्जेक्ट अच्छे लगते हैं वो आप ले सकते हो। जैसे कि यहाँ पर आप देखोगे तो मुझे जो है दसवीं क्लास में, यहाँ पर आप देखोगे तो दसवीं क्लास में मुझे क्या लेना है, पेंटिंग लेना है, क्योंकि आसान सब्जेक्ट है। और अगर मैं यहाँ से और सब्जेक्ट लेना चाहूँ तो और भी काफ़ी सारे ऑप्शन हैं। देख लेना कि आपको लेना क्या है, इसमें किस सब्जेक्ट में आपका इंटरेस्ट है और आप पढ़ सकते हो। जैसे कि मैं सोशल साइंस ले लेना चाहता हूँ, ठीक है, दो हो गया, ठीक है। एक और इसमें से मैं ले लेता हूँ, यहाँ पर आप देखोगे सोशल साइंस हो गया। एक मैं और इसमें से लेना चाहता हूँ जो कि है मेरा, ये देखोगे साइंस एंड टेक्नोलॉजी यानी कि साइंस, ठीक है। दसवीं क्लास बिना साइंस के करना आपके लिए सही नहीं है, ठीक है, ध्यान रखना। ये सब्जेक्ट मैं आपको जो बता रहा हूँ ना, ये आप लोग के लिए बेस्ट है और एक वैल्यूएबल सब्जेक्ट है ये जो मैं आपको यहाँ पे ऐड करके दिखा रहा हूँ। इंग्लिश हो गया, यहाँ पर पेंटिंग हो गया, सोशल साइंस हो गया, साइंस एंड टेक्नोलॉजी, एक तरीके से नॉर्मल जो वैलिड होता है ना दसवीं क्लास की कि ये ये सब्जेक्ट होना चाहिए वो। तो अभी हमें सब्जेक्ट कितने हो गए हैं, चार हो गए हैं। एक और यहाँ पे सिलेक्ट करना है, वोकेशनल में से हम सिलेक्ट कर सकते हैं। वोकेशनल में देखो यहाँ पर आपको काफ़ी सारे ऑप्शन मिलेंगे, जैसे कि यहाँ पर आपको जो भी अच्छा लगे वो आपको यहाँ से सिलेक्ट कर लेना है। जैसे कि मुझे योगा जो है अच्छा लगेगा, अच्छा लगता है तो मैं यहाँ पे सिलेक्ट कर लिया हूँ। अब यहाँ पर देखो पाँच सब्जेक्ट हो चुके हैं, यहाँ पे पाँच सब्जेक्ट से ज़्यादा भी सिलेक्ट कर सकता हूँ मैं, ठीक है। यहाँ पर ध्यान रखना कि मैक्सिमम यहाँ पे सात सब्जेक्ट का आपको ऑप्शन मिलता है कि सिलेक्ट करो, सात सब्जेक्ट यहाँ पे आप सिलेक्ट कर सकते हो, लेकिन मिनिमम आपको पाँच सब्जेक्ट सिलेक्ट करना ही है अगर आपको nios से original marksheet free of cost चाहिए तो, ठीक है। ये सब चीज़ आपको कोई नहीं बताएगा, तो इसे ध्यान रखना। इसे हमने फिल कर लिया, नेक्स्ट पे क्लिक करेंगे, हमारी डिटेल सारी फिल हो गई है, नेक्स्ट पे हम क्लिक करेंगे और नेक्स्ट पे क्लिक करने के बाद देखोगे तो यहाँ पर हमें कहेगा स्टडी सेंटर सेलेक्ट करने के लिए। अब देखो स्टडी सेंटर सेलेक्ट करने से पहले हमें बताना होगा इसको डिस्ट्रिक्ट, और ये हमें डिस्ट्रिक्ट बताने के बाद हमारे डिस्ट्रिक्ट में जितने भी nios के स्टडी सेंटर होंगे वो हमें यहाँ पे शो कर देगा। जैसे कि यहाँ पर आप देखोगे तो मैंने अपना डिस्ट्रिक्ट सेलेक्ट कर लिया है। यहाँ पर आप देखोगे तो ये कह रहा है नो, यहाँ पर आपको दिया गया है नो। तो जो भी आपका डिस्ट्रिक्ट है वो सिलेक्ट करोगे, आपके सामने ये ऑप्शन आ जाएंगे कि आपको स्टडी सेंटर सेलेक्ट करना है। जैसे कि रेफरेंस वन दोगे, रेफरेंस टू दोगे, रेफरेंस थ्री दोगे, तीन मिनिमम यहाँ पे आपको सिलेक्ट करना है और आपको नेक्स्ट पे क्लिक करना है। अब देखो नेक्स्ट पे क्लिक करोगे ना तो यहाँ पर आपका जो रेफरेंस नंबर होगा तीन रेफरेंस देने के बाद इस तरीके से देखो यहाँ पर आपको अपना स्टडी सेंटर सेलेक्ट कर लेना है। देखो हो सकता है कि आपके डिस्ट्रिक्ट में जो है आपको स्टडी सेंटर ना मिले, लेकिन आपको अभी नहीं मिला है तो उस केस में आपको थोड़ा सा वेट भी करना है। वेट करने के बाद भी अगर आपको स्टडी सेंटर नहीं मिलता है आपके डिस्ट्रिक्ट में तो आपके नियर बाई जो भी आपका डिस्ट्रिक्ट लगता है, जो नियर बाई में है आपका, वो डिस्ट्रिक्ट सेलेक्ट करके अपना स्टडी सेंटर सेलेक्ट कर सकते हो। जैसे कि यहाँ पर तीन रेफरेंस देने होते हैं, एक दो तीन करके, और तीनों को यहाँ पे कंटिन्यू करना होता है। देखिए रेफरेंस देने के बाद इस तरीके से आपका सिलेक्ट हो जाता है। अब यहाँ पर आपको डॉक्यूमेंट अपलोड करना होगा, जो कि आप लोग का ये देखो इंपॉर्टेंट है और आपको अच्छे से डॉक्यूमेंट यहाँ पे नीट एंड क्लीन अपलोड करना बहुत ज़रूरी है। देखो डॉक्यूमेंट अपलोड करने में काफ़ी सारे लोगों को यहाँ पे दिक्कत आता है और काफ़ी सारे बोलते भी है कि हमें डॉक्यूमेंट अपलोड नहीं हो रहा है। देखो डॉक्यूमेंट अपलोड करने के लिए आपको एक ऐप डाउनलोड करना है। ऐप का नाम मैं आपको रिड्यूस फ़ोटो साइज़ है और इसके लिए देखो कोई भी पेड प्रमोशन नहीं है, इसके लिए मुझे कोई भी पेमेंट नहीं मिला है। ये जो ऐप मैं आपको बता रहा हूँ ये आप लोग को अच्छे से डॉक्यूमेंट अपलोड करवा देगा, इसलिए आपको मैं रेफरेंस दिया हूँ कि आप लोग रिड्यूस फ़ोटो साइज़ ऐप को डाउनलोड कर लेना। तो उसके लिए आपको क्या करना होगा, चलो मैं आपको डाउनलोड करके ही दिखा देता हूँ। ये देखो ये जो ऐप है ना आपको रिड्यूस फ़ोटो साइज़, ये आपको ऐप मिल जाएगा आपके प्ले स्टोर पे, इसे सर्च कर लेना। इसके अलावा और भी ऐप है जो आप लोग को मदद कर सकते हैं डॉक्यूमेंट को अपलोड करने में, लेकिन इसे आप कर लोगे तो आपको अच्छे से डॉक्यूमेंट अपलोड हो जाएगा। अब इसे हमने यहाँ पे आप डाउनलोड तो कर लिया है, इसका यूज मैं आपको बता देता हूँ कि कैसे करना है। तो डॉक्यूमेंट में क्या-क्या लगना है ये आप देख लो, उसके बाद हम डॉक्यूमेंट को अपलोड करेंगे। हालांकि डॉक्यूमेंट तो हमने पहले ही अपलोड कर दिया है, लेकिन आपको मैं बताऊंगा कि और अच्छे से आप लोग डॉक्यूमेंट को कैसे अपलोड कर सकते हो। तो यहाँ पर आप देखोगे कि डॉक्यूमेंट में आपका सबसे पहले जो लगने वाला है आपका पासपोर्ट साइज कलरफुल फ़ोटो लगेगा, जो कि लेटेस्ट होना चाहिए, ज़्यादा पुराना नहीं होना चाहिए। दूसरा आप लोग का सिग्नेचर लगेगा, तीसरा आप लोग का आइडेंटिटी कार्ड में आपका आधार कार्ड लगेगा, ठीक है। और चौथा आप लोग का बर्थ सर्टिफिकेट में आप आधार कार्ड दे सकते हो, मार्कशीट दे सकते हो, बर्थ सर्टिफिकेट है तो बर्थ सर्टिफिकेट दे सकते हो। फेल्ड मार्कशीट में यहाँ पर आप देख लेना, अगर आप फेल हो तो उस केस में आपको यहाँ पे फेल वाली मार्कशीट अपलोड करनी होगी। जैसे कि नाइन्थ क्लास फेल हो तो उसके लिए इसमें आपको नाइन्थ क्लास यहाँ पे मार्कशीट देनी होगी। उस केस में वहाँ पे प्रीवियस क्वालिफिकेशन में चेंज कर लेना आपको कि आपको नाइन्थ क्लास फेल हो। प्रीवियस क्वालिफिकेशन में आपको आठवीं क्लास की मार्कशीट और दसवीं क्लास की मार्कशीट यहाँ पे अपलोड करनी है, या दसवीं क्लास में एडमिशन ले रहे हो सेल्फ सर्टिफिकेट के बेस पे तो उसमें सेल्फ सर्टिफिकेट प्रीवियस क्वालिफिकेशन में आपको ऐड करना है, ठीक है। उसके बाद देखोगे तो यहाँ पे एड्रेस प्रूफ में आपको बोलेगा कि एड्रेस प्रूफ अपलोड करो। देखो एड्रेस प्रूफ में आपको अपलोड करना है या तो आधार, या तो आपको बैंक पासबुक हो गया वो, या फिर आप लोग का रेंट एग्रीमेंट, ठीक है। अगर आपकी देखो एज 18 साल से कम है तो उस केस में अपने मम्मी का जो जॉइंट अकाउंट होता है आपके साथ, उसका पासबुक भी यहाँ पे डाल सकते हो, उसका एड्रेस प्रूफ भी आप लोग के लिए वैलिड होगा। रेंट एग्रीमेंट भी यहाँ पे अपलोड कर सकते हो, आधार भी अपलोड कर सकते हो, जो भी आपका सही है, जो जिसको देखकर आपने एड्रेस फिल किया वो डॉक्यूमेंट यहाँ पे आपको अपलोड करना है, ठीक है। कैटेगरी सर्टिफिकेट आपने अपलोड किया होगा, यहाँ पे ऑप्शन में लिया होगा तो अपलोड करना ही होगा। डिसेबिलिटी सर्टिफिकेट आपको अपलोड करना पड़ सकता है अगर आपने ऑप्शन में सेलेक्ट करा होगा यस, तो एनी अदर सर्टिफिकेट में मर्जी है आप कर सकते हो। दसवीं क्लास की मार्कशीट आपको ये तभी मांगेगा जब आप बारहवीं क्लास के लिए अप्लाई किए होंगे, ठीक है। तो यहाँ पर आप देख लेना, यहाँ पर हमें आठवीं क्लास की मार्कशीट अपलोड करनी होगी अगर हम दसवीं क्लास में एडमिशन ले रहे हैं तो, और बारहवीं क्लास में एडमिशन ले रहे हैं तो दसवीं क्लास पास होना मैंडेटरी है और उसकी मार्कशीट भी।
अब यहाँ पर मैं आपको डॉक्यूमेंट अपलोड करके दिखा देता हूँ और जो ऐप मैं आपको अभी डाउनलोड करवाया हूँ ना, वो ऐप आप लोग कैसे यूज कर सकते हो वो देखो। जैसे कि यहाँ पर आप देखो, एक एग्जांपल के लिए हम एक कर रहे हैं। एक चीज़ और ध्यान रखना, जितने भी डॉक्यूमेंट यहाँ पर आपके अपलोड होंगे वो सिर्फ आप लोग का फ़ोटो खींच के होगा, ठीक है, यानी कि फ़ोटो खींचो और अपलोड करो, ठीक है। पीडीएफ में नहीं लेगा, साइज एक एमबी से ज़्यादा नहीं होनी चाहिए। जो फ़ोटो आप खींचोगे जिस भी डॉक्यूमेंट का वो एक एमबी से ज़्यादा नहीं होना चाहिए, ठीक है। फाइल पे आप क्लिक करोगे और आपको यहाँ पे थ्री लाइन पे क्लिक करके यहाँ पे एक ऐप मिल जाएगा जो अभी मैंने आपको डाउनलोड करवाया है, रिड्यूस फोटो साइज, इस पर आपको क्लिक कर लेना है। अब देखो हर मोबाइल का थोड़ा सा अलग होता है, मेरे पास बहुत पुराना मोबाइल है, इसी से मैं आप लोग के लिए काम करता हूँ। और यहाँ पर जो ऑप्शन आपको मैं दिखा रहा हूँ ये आपको इस तरीके से दिखेगा, ठीक है। यहाँ पर आपको सिलेक्ट इमेज पे क्लिक करना है, जहाँ भी आपने फ़ोटो खींच के रख रखा है वो सिलेक्ट कर लेना है, ठीक है। उसके बाद देखोगे तो आपको यहाँ पे क्या करना है कि इसे क्रॉप करना है, ठीक है। क्रॉप कैसे करोगे तो जो भी आपकी डिटेल यहाँ पे सही है वो आपको क्रॉप करना है, ठीक है। ये मैं जो आपको ऐप ये सजेस्ट किया हूँ ना इसी वजह से किया हूँ क्योंकि इसमें ऑप्शन है आपको क्रॉप करने का। क्रॉप करने से क्या होगा ना कि डॉक्यूमेंट आप लोग का बिल्कुल नीट एंड क्लीन अपलोड होगा, ठीक है। फ़ोटो तो नीट एंड क्लीन होनी चाहिए, रोटेट भी कर सकते हो, रोटेट भी कर सकते हो कि आपका ये है, ये देखो, और डन पर क्लिक करना है, ठीक है। डन पर आप क्लिक करोगे तो ये अपलोड हो गया, ठीक है। तो इसी तरीके से सारे डॉक्यूमेंट आपको अपलोड करना है। मैं सारे अपलोड करके दिखाऊंगा तो वीडियो आप लोग के लिए बहुत ज़्यादा लंबा हो जाएगा, ठीक है। यहाँ पर आपको नेक्स्ट पे क्लिक करना है। नेक्स्ट पे क्लिक करने के बाद देखो फॉर्म देख लेना कि आपने जो फॉर्म फिल किया है ना, ये फॉर्म रिव्यू है, फॉर्म फिल करना है। यहाँ पे देख लेना कि जो भी आपको एडिट करना है अभी कर लो। पेमेंट से पहले आप एडिट कर सकते हो। अगर आपको एड्रेस में कोई एडिट करना है, सब्जेक्ट में कोई एडिट करना है, स्टडी सेंटर में कोई एडिट करना है और आपको यहाँ पर ऑप्शनल डिटेल में कोई एडिट करना है तो आप कर सकते हो। और देखो यहाँ पे जो आपका नेम डाला है आपने, फादर नेम डाला है, मदर नेम डाला है, उसमें तो आप कुछ कर ही नहीं सकते, ठीक है। तो यहाँ पर ये सारी चीज़ें करने के बाद अपना फ़ीस यहाँ पे पे करोगे। ये देखोगे फ़ीस आप लोग का यहाँ पे दिखा देगा, हमने पे कर दिया है, आप लोग पे कर देना। अब देखो कुछ क्वेश्चन जो है आप लोग को यहाँ पर मैं ले लेता हूँ जो कि आप लोग के लिए इंपॉर्टेंट है। तो अब आप लोग देखो यहाँ पे अपना last date जान लो कि जो अभी आप लोग एडमिशन के लिए अप्लाई कर रहे हो उसका last date क्या है। तो last date यहाँ पे आप देखोगे 16 सितंबर से आप लोग का एडमिशन शुरू होने वाला था और एडमिशन शुरू भी हो गया है। 16 तारीख को ही है मैं Video बना रहा हूँ, लेकिन आपको Video मिलेगी है 17 तारीख को, ठीक है, क्योंकि एडिट करने में इसे टाइम लगेगा, ठीक है। Last date यहाँ पे देखोगे तो आपको 31 जनवरी तक का टाइम दिया गया है बिना किसी लेट फीस के साथ। जो आप लोग की नॉर्मल फ़ीस है वो आपको लगेगा। और अगर आप देखो यहाँ पे लेट फ़ीस की बात करोगे कि कब से लगेगा, तो 31 जनवरी तक तो आप लोग बिना किसी लेट फ़ीस से एडमिशन ले सकते हो जो नॉर्मल फ़ीस है उसमें। और लेट फ़ीस आप लोग का कब से लगेगा तो 1 जनवरी से लेकर 15 फरवरी के बीच में आप लोग का दो सौ रुपये लेट फ़ीस के साथ एडमिशन होगा। और 16 फरवरी से लेकर 28 फरवरी के बीच में आप लोग का एडमिशन होगा चार सौ रुपये लेट फ़ीस के साथ। यहाँ पर आप देखोगे 1 मार्च से लेकर 15 मार्च तक जो कि लास्ट है आप लोग का एडमिशन होगा सात सौ रुपये लेट फ़ीस के साथ। फ़ीस भी यहाँ पे जान लो तो फ़ीस यहाँ पे आपको बता दूँ, दसवीं क्लास में एडमिशन लेने के लिए जो फ़ीस है, ठीक है, यहाँ पर आप देखोगे तो अठारह सौ रुपये मेल कैंडिडेट के लिए है और फीमेल के लिए साढ़े चौदह सौ रुपये है, जो मतलब किसी कैटेगरी से बिलोंग नहीं करते हैं, नॉर्मल कैटेगरी के हैं जो जनरल है वो। और एस सी एस टी के कैटेगरी के जो स्टूडेंट्स हैं उनके लिए बारह सौ रुपये रखा गया है, पाँच सब्जेक्ट की ये फ़ीस है। टीओसी है तो उस केस में एक सौ अस्सी रुपये एक्स्ट्रा पर सब्जेक्ट लगेगा, ठीक है। तो पाँच सब्जेक्ट की जो फ़ीस है मैंने आपको बताया यहाँ पे। और एडिशनल सब्जेक्ट लेना है, यानी कि पाँच सब्जेक्ट के ऊपर से आपको कोई सब्जेक्ट रखना है, सात सौ बीस रुपये हर कैटेगरी के स्टूडेंट्स के लिए फिक्स करा गया है। बारहवीं क्लास की फ़ीस जानोगे तो यहाँ पे दो हज़ार रुपये मेल के लिए है, साढ़े सोलह सौ रुपये फीमेल के लिए है, और जो S C S T category से बिलोंग करते हैं उनके लिए तेरह सौ रुपये, ठीक है। एक सौ अस्सी रुपये आप लोग का T O C पर सब्जेक्ट फ़ीस कन्फर्म है यहाँ पे, इतना आपको लगेगा। और टी ओ सी के बारे में मैंने आपको बताया भी है। तो ये जो आप लोग को फ़ीस मैं बता रहा हूँ ये आप लोग की ऑफिशियल फ़ीस है। जब पेमेंट करोगे तो इसमें पचास रुपये आप लोग की प्रोसेसिंग फ़ीस लगेगी। किसी से एडमिशन लोगे तो वो अपना एडमिशन फ़ीस भी लेगा। अब देखो, Video मैंने आप लोग के लिए पूरा डिटेल में बना दिया हूँ। एलिजिबल कौन है, क्या लगेगा, कितने साल का स्टूडेंट्स यहाँ पे एडमिशन ले सकते हैं, ये सब चीज़। अब आपको कुछ क्वेश्चन पूछना है तो पूछ सकते हो। एडमिशन आप लोग आराम से ले लो, इकतीस जनवरी तक का आपके पास समय है। कोई दिक्कत आएगा comment करना। मुझसे एडमिशन करवाना है तो मुझसे करवा लो, खुद से करना है तो खुद से कर लो। Video मैंने आप लोग के लिए बना दिया है।